नमिश्कार दोस्तों स्वागत करती हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल आउटिजम एंड मॉम पर जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि मेरा 5 साल का बेटा है सात्विक उसको आउटिजम है तो उसे छोटी-छोटी चीज़ में प्रॉबलम होती है जैसे कोई भी चीज उ आप लोगों को पसंद आएंगी और आपके लिए यूसफुल साबित होंगी तो आपको मैं एक्सराइज की तरफ लेके चलती हैं जिसमें बच्चों को मैच करना होगा यह भी फाइन मूटर्स की है आप पैंसिल पकड़के अगर बच्चे को नहीं आता है तो आप इस तरी नहीं आता है उसके फाइन मूटर्स इतने अच्छे नहीं है अगर आप रोज रोज करवाते जाओगे तो उसे आ जाएगा उसे वो करना शुरू कर देगा तो आप ट्राइज जरूर कीजिए आज नहीं तो कल वो जरूर करेगा जैसे यह करेगा अभी यह श्लोक है फिर सा इसे के तरीके से आप मैच करवा सकते हैं इसमें इसमें बच्चों को यह आपके बच्चे को अगuing ज्यादा परिशानी हो तो आपके फार् dog बना ईए क Physics में में बना इत फिर से मैच करवाईय Wait P. P ranhoude साथ prejudice में मैं ये सेब के आई हूं ये थोड़ी तफ बनाई लए है। बहुत छोटे छोटे बनाए हैं, अब यह इनको match करके दिखाएगा, सब्से भाएले यह बताएगा, यह क्या है, यह क्या है, यह क्या है, यह क्या है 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 यह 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 वेरी गूड अब इनको मैच करोगे मैच करो आप छोटा-छोटा बनाओगे और आई हैंड कॉर्डिनेशन तो बहुत बढ़िया होगा इससे देखो आप इसका आई हैंड कॉर्डिनेशन आप खुद ही देख लीजे कितना ध्यान लग रहा है इसका कितना मन लग रहा है जितने भी फाइन मोटर स्किल्स की जितरी भी एक्सराइज होती है उसमें आई हैंड कोडिनेशन बहुत बढ़िया होता है और अगर आप उसे जितना इंट्रेस्टिंग बनाएंगे उनका आई हैं कोडिनेशन उतना ही ज़्यादा पड़ेगा इसे बच्चे का आई कॉंटेक्ट भी बढ़ेगा तो यह जरूर करवाईएगा तो गाइस एक और मैं फाइन मूटर स्किल्स की एक्सराइज के लिए लेके आई हूं आप लोग देख सकते हैं यह है अगरबती की डंडिया और यह है प्ले अब यह बच्चे इन अगरबती की डंडियों को इस क्ले में लगाएंगे लाओ बटा इस क्ले में इस तरीके से तो यह फाइन मूटर स्किल्स का चाम कर रहे हैं और ऑइय हर्ण कॉडिनेशन की चलो क्या करो यह लगाऊ वेरी गुड बहुत बढ़िया आई हैं कोडिनेशन हो रहा है और तो एक्टाइल सेंस का भी इसमें पुरा यूज भो रहा है fine motor skills का भी और eye hand coordination का भी तो आप लोगों ने देखा कि कितने अच्छी से ये लोग कर रहा है निका मन भी लग रहा है निका eye hand coordination भी बहुत बढ़िया है और fine motor skills इससे बहुत अच्छी से increase होगी इससे क्या होगा कि बच्चे spoon से खाना खा सकते हैं कोई भी काम कर सकते हैं और भी मैं आपको एक्सरसाइज दिखाऊंगी बहुत बढ़िया eye hand coordination हो रहा है और तो और tactile sense का भी इसमें पूरा यूज हो रहा है fine motor skills का भी और eye hand coordination का भी और बच्चों का मन भी लग रहा है करने में पहले नहीं कर पाता था साथ विक श्लोक कर लेता था लेकिन साथ विक नहीं कर पाता था अब साथ विक ज्यादा अच्छी से कर ले रहा है बहुत अच्छी से यह पकड़ रहा है और इसमें लगा रहा है लगाओ इसमें लगाओ इसमें लगाओ वेरी गुड अभी के लिए ये दो एक्सराइज काफी हैं और भी मैं फाइन मोटर स्किल्स के आगे की वीडियो में दिखाऊंगे तब तक के लिए बाई-बाई अब मिलते हैं अगली वीडियो में बाई-बाई करो साथविक बाई करो अगली वीडियो में अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हैं तो प्लीज आप भी घर पर कराईए अपने बच्चे को बहुत फाइदा मिलेगा और मेरी तो शुब कामना है यह आपके साथ जब मिलते हैं अगली वीडियो में बाई